फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पंजाबी छोले की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत पसंद की जाती है। छोले भटूरे बहुत पसंद किए जाते हैं। तो भटूरे का रेसिपी मैंने कल दिया था, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। और अभी मैं छोले की रेसिपी आपको बताऊँगी। वैसे छोले तो सभी लोग बनाते हैं, लेकिन सबका बनाने का तरीका अलग होता है। तो आज मैं अपने तरीके से आपको बताऊंगी, तो आप ज़रूर बनाइए और बताइएगा कि कैसा लगा आपको। बस मैंने इसमें एक चीज़ मिलाया है जिससे कि जो छोले हैं वो बहुत टेस्टी होंगे।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूँ।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने काबुली चना लिया है। इसको काबुली चना भी बोलते हैं, छोले भी बोलते हैं, चना भी बोलते हैं, जो भी आप कह सकें। और उसके बाद इसको मैंने रात में ही भिगो दिया था और अब मैंने इसको अच्छे से पानी से धो लिया है। अब इसके अंदर मैंने एक चम्मच नमक डाला है और मैंने यहाँ पे टू पिंच मैंने सोडा डाला है। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालिए, नहीं तो नहीं डालिए। यहाँ पे मैंने ऑयल डाला है हाफ स्पून। अभी कवर करके हम इसमें तीन से चार विसल ले लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे तड़के के लिए लिया है, तो यहाँ पे मैंने जीरा और अजवाइन और हींग तीनों लिया है। छोला हैवी होता है तो हमें अजवाइन डालेंगे तो उससे टेस्ट भी बढ़ेगा और डाइजेशन के लिए भी अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैंने जो है ऑयल लिया था उस अब यहाँ पे हम तड़के की सारी सामग्री इसके अंदर डाल के और उसको भून लेंगे। अब मैंने जो यहाँ पे ऑनियन, जिंजर, गार्लिक, चिली का पेस्ट है वो मैं ऐड करूँगी यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है और ऐड करने के बाद इसको हमें भुनना है अच्छे से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं भून रही हूँ। उसके बाद हम मसाले लेंगे अपने। तो उधर हमारा भून रहा है और इधर मैंने लिया है दो चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और ये लिया है मैंने छोले मसाले और ये लिया है मैंने गरम मसाला। छोले मसाले मैं एवरेस्ट का यूज करती हूँ, आपके पास जो हो वो आप यूज कर सकते हैं। तो अब मैंने प्याज भुनने के बाद और मैं ये मसाले डालूँगी इसके अंदर। और मसाले हमें यहाँ पे अच्छे से भुनने हैं जब तक कि हमारे मसालों में से एक अच्छी सी खुशबू और ऑयल सेपरेट नहीं हो जाए तब तक भुनना है। और मैं यहाँ पे बहुत अधिक ऑयल का यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से ऑयल कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो हमें धीमी आंच पे मसालों को काफ़ी देर तक भूनना है। इसको भूनने में हमें दस मिनट के करीब लग जाएगा। तो यहाँ पे हम भून लेंगे मसालों को अच्छे से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भून रहा है हमारा। अब मैंने यहाँ पे टोमेटो का पेस्ट लिया है, मैंने यहाँ पे तीन टोमेटो का यूज़ किया है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा क्वांटिटी के हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको भी ऐड कर दिया है और अभी हम इसको भी अच्छे से टोमेटो को भी भून लेंगे। काफ़ी अच्छे से भुनने के बाद फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे छोले। ये जो मैंने छोले उबाले थे वो उबल चुके हैं, आप देख सकते हैं कितना अच्छा उबला है और एकदम एक एक दाने खड़े हैं और बिल्कुल एकदम से अच्छे से उबला हुआ है। मैश भी नहीं हुआ है क्योंकि हमारे मैश छोले बिल्कुल पसंद नहीं है, खड़े होने चाहिए और गले भी होने चाहिए। तो यहाँ पे मसाला हमारा एकदम रेडी हो गया, आप देख सकते हैं कितना स्मूथ और कलर भी कितना अच्छा आ गया है। तो यहाँ पे मैंने ये देख सकते हैं आप। उसके बाद ये अच्छे से होने के बाद फिर जो मैंने उबले हुए चने लिए हैं और उसको मैं ऐड करूँगी यहाँ पे। और यहाँ पे हम जो छोले का पानी है उसका साथ में यूज करेंगे ताकि जो इसकी जितने भी विटामिन्स हैं वो सब इसके अंदर रहें। बहुत लोग होते हैं कि पानी फेंक देते हैं और केवल छोले ही डालते हैं, तो वो नहीं करना चाहिए, हमें अच्छे से इसको वही पानी का यूज करना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पे जो डालेंगे चाय पत्ती, ये हमारा सीक्रेट है जो कि जिससे कि टेस्ट एकदम डबल हो जाएगा। तो छोले थोड़े ज़्यादा हो रहे थे तो मैंने फिर इसको बड़े उसमें कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने चाय पत्ती यहाँ पे मैंने एक चम्मच लिया है और उसका पानी बना लिया है मैंने। अब यहाँ पे मैं ये चाय पत्ती का पानी इसके अंदर डालूँगी, फिर उसके बाद इसको हमें पकाना है। तो इससे हमारे जो छोले हैं उसके कलर और टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, एकदम बहुत ही टेस्टी हो जाता है। आप एक बार ये इस तरह से डाल के देखना। और यहाँ पे मेरे छोले रेडी हो गए हैं। यहाँ पे मैं सर्व कर लेती हूँ एक बाउल में। तो यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है, आप देख सकते हैं इसका कलर टेक्सचर कितना अच्छा आया है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी थे। तो आप ज़रूर इस तरीके से बना के खाइए। ऊपर से मैं थोड़े धनिया से गार्निश कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने गार्निश कर दिया है। तो आपको कैसा लगा मेरा छोला बनाने का तरीका? अगर आपको पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए फ्रेंड्स फैमिली में। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पे मैंने छोले भटूरे और जीरा राइस बनाया था और
जीरा राइस की रेसिपी मैं पहले दे चुकी हूँ, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी।
तो आप भी बनाइए और खाइए और बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपके छोले भटूरे कैसे बने मेरे स्टाइल से। तो मिलती हूँ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care, bye bye all of you, stay home, stay safe.